तो सबसे पहली जो चीज हमारे पास आती है कि कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो हमारी प्रिपरेशन को आसान बना सकते हैं, कि क्या सर JEE को क्रैक करना आसान है। आज हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे जो हर बच्चे के दिमाग में होता है कि क्या सर JEE को क्रैक करना आसान है। क्या सर जो मार्केट में चल रहा है कि सर ये JEE को क्रैक करना बहुत टफ है क्योंकि बहुत ज्यादा कंपटीशन है, हमें ये भी करना है, हमें ये भी करना है, हमें ये भी करना है, बहुत सारी कॉम्प्लेक्स चीजें बना रखी हैं। क्या सर नहीं ये आसान है कि अगर हम लोग बेसिक तरीके से पढ़ते रहेंगे तो वहीं से सिलेक्शन हो जाएगा। तो चलिए मैंने क्या करा है, कुछ चीजों को जो आपको ध्यान रखनी है इस पूरे अपने टेन्योर में, जो आपके दो साल हो सकते हैं, कई बच्चे जो इलेवेंथ में अभी मूव इन करे हैं और कुछ बच्चे जो हमारे पास ट्वेल्थ में मूव इन करे हैं, उनको कौन से पॉइंट्स पर ध्यान रखना चाहिए जिससे उनकी प्रिपरेशन टेंशन फ्री हो सके। अब हो सकता है कि आप अभी मेरे साथ इलेवेंथ में जुड़े हो अर्जुना बैच में, या हो सकता है ट्वेल्थ में जुड़े हो लक्ष्य बैच में, ये दोनों के लिए ही एप्लीकेबल है। तो आपको ये नहीं देखना कि यार ये तो इलेवेंथ वाले के लिए हो रहा है, नहीं, ये सेम चीजें ट्वेल्थ स्टूडेंट्स के लिए भी एप्लीकेबल है। और जो इलेवेंथ के स्टूडेंट ट्वेल्थ में जाएंगे तो I hope आप इन चीजों को सुन के अपने अंदर कुछ चेंजेस लाएं जो आपसे गलतियां इन फ्यूचर ना हो।
तो सब
सबसे पहली जो चीज हमारे पास आती है कि कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो हमारी प्रिपरेशन को आसान बना सकते हैं। तो सबसे पहले आता है सेल्फ डिसिप्लिन। बेसिकली बात यह है, सेल्फ डिसिप्लिन मतलब कि आपका जो रेगुलर रूटीन है आप उसको प्रॉपरली फॉलो करें, क्योंकि अप्स एंड डाउन्स आपके लाइफ में आएंगे। हो सकता है कि कभी आपके घर पे कुछ फंक्शन हो, कभी कभार हो सकता है कुछ डिस्टर्बेंसेस भी हो, लेकिन आपकी तैयारी इस तरीके से होनी चाहिए कि चाहे कैसा भी दिन हो, आप एक कांस्टेंट पिच पे एक मिनिमम नंबर ऑफ आवर्स को हमेशा कंप्लीट करें और अपने सब्जेक्ट्स को कवर करें। Consistency, consistency is the game. हम लोग हमेशा कहते हैं कि कई बार आपकी तबीयत अच्छी भी होगी, कई बार आप खुश भी होंगे और कई बार आपकी हो सकता है तबीयत खराब भी हो। आपका हो सकता है स्कूल में ज्यादा लोड हो और आपके हो सकता है कुछ फंक्शंस भी हो जो पहले भी मैंने आपको बताया, तो हो सकता है उस दिन आपकी तैयारी कम हो जाए। हो सकता है किसी दिन टॉपिक को बहुत ज्यादा इलेबोरेट वे में पढ़ाया हो और जिसकी टाइम रिक्वायरमेंट ज्यादा है, लेकिन आप उसको कम टाइम देना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि आपके लिए कुछ और चीजें ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर कंसिस्टेंसी का गेम है। अगर आप अपने एम के लिए कंसिस्टेंट हैं कि जितने भी मेरे पास दिन है मेरे को एक मिनिमम आवर्स और मिनिमम स्टडी रखनी है, तो आप आसानी से इस गेम को पार कर जाएंगे। सेल्फ बिलीफ, हमारे पास जो नेक्स्ट पैरामीटर आता है वो बहुत सारे बच्चों में, मैं जब ऑनलाइन में हम लोग आए हैं तो हम लोगों को ये पता लगा कि ये वाला फैक्टर बहुत कम हो गया है। रीजन बीइंग क्योंकि हो सकता है कि आप बहुत सारे लोगों से ओपिनियंस लेते हैं और कई बार वो ओपिनियन आपकी कैटेगरी में लाई नहीं करते। हो सकता है उन्होंने अपने एक सबसेट में से कुछ ओपिनियंस बनाए और अपनी लाइफ चला रहे हैं, और उन्होंने जब वो ओपिनियंस आपको बताए तो आपने, क्योंकि हो सकता है उन्होंने उस ओपिनियंस के हिसाब से अपना सक्सेस पाया, तो आपको लगा कि यार ये ओपिनियंस हो सकता है सक्सेस पाने के लिए ही होते हैं। लेकिन ऐसा कोई भी फिक्स एंड फैक्टर नहीं होता बेटा, हिट एंड ट्रायल सबकी लाइफ में चलते रहते हैं। आपको कहीं ना कहीं अपने पे सेल्फ बिलीफ रखना पड़ेगा कि मैं जो प्रिपरेशन कर रहा हूं उसकी प्रॉपर एनालिसिस करने के बाद this is the best way. आप जबरदस्ती दूसरे के प्रॉब्लम्स को नहीं फेस कर सकते, आप जबरदस्ती दूसरे के जो प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस हैं उनको आप अपने उसमें लाइफ में इनकॉर्पोरेट नहीं कर सकते। आपकी प्रॉब्लम सेट अलग है, आपके सॉल्यूशन का सेट बिल्कुल अलग होने वाला है। तो आपको बिलीफ रखना पड़ेगा कि yes you can do it, और आपको निरंतर प्रयास करना पड़ेगा। फिर है सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है online as well as in offline field, क्योंकि क्या होता है कि हो सकता है कि मैं दो घंटे की क्लास लूं फिजिक्स, और हो सकता है केमिस्ट्री वाले हमारे जो फैकल्टी हैं वो दो घंटे की क्लास लें, या फिर मैथ्स वाले, राइट। आपके दिन में हो सकता है दो क्लास हो या तीन क्लास हो। ये हमारे पास मैं मान लेता हूं फोर फाइव आवर्स हमने आपसे ले लिए पढ़ाने के लिए। रिमेनिंग ट्वेंटी आवर्स जो आपके अप्रोक्सीमेटली बचते हैं आपके दिन के, आपको उन आवर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा। अगर आप ये रिलाई करते हैं कि क्लास में पढ़ाया हुआ जो भी चीज है वही बस है, क्लास में सुन लिया, it's more than sufficient, then you are wrong, और आप हो सकता है गलत रास्ते पर भी है कि ये हमारे पास प्रिपरेशन आसान कर देगा। नहीं, आपके जो 20 घंटे जो आपके पास है उसको आप कितना फ्रूटफुली यूज करते हैं और कितना रिस्पॉन्सिबली यूज करते हैं वो मैटर करता है। क्योंकि जो पूरा गेम है अगर आप देखें तो सीट हमारे पास लिमिटेड है, और जो बच्चे बहुत पेशेंस के साथ इस लिमिटेड सीट्स के लिए लड़ाई करते हैं उनका सिलेक्शन आसानी से हो जाता है। Don't make it very much complex. हमारे पास नेक्स्ट पैरामीटर आता है which factors make the preparation complex. कि सर हमारे पास इतना हाइप है कि जेई में ये है, जेई में वो है, मैं कोई चीज को मना नहीं करूंगा या कोई चीज को डिनाई नहीं करूंगा कि जेई टफ है या आसान है। टफ होगा उसके लिए कि जिसने मेहनत ही नहीं करी, और आसान उसके लिए हो जाएगा जिसने निरंतर प्रयास करा। सिंपल सी बात। तो कौन सी चीज है इस ऑनलाइन या ऑफलाइन वर्ल्ड में जो आपकी इस प्रिपरेशन को कॉम्प्लेक्स बना सकती हैं और आपको उस पर ध्यान रखना है कि ये आप नहीं करें।